हमारे यहाँ कहा गया धनात धर्म तथा सुखम, यानी धन तभी सुख का कारक होता है जब वो धर्म के साथ जुड़ा रहता है। तो एक सुखद संयोग यहाँ पर दिख रहा है। तो मैं मान सकता हूँ कि यह सुख का कारक आगे संपूर्ण देश समाज के लिए होना चाहिए। आज हम लोग इंटरनेशनल पब्लिक रिलेशनशिप फेस्टिवल के ऊपर आए हैं। अक्सर हम लोगों के दिमाग में एक माइंडसेट हो गया है regarding public relationship as if it is an outside concept, या यूँ कहें कि हर कॉन्सेप्ट को वेस्टर्न नजरिए से देखने का हमारे दिमाग के ऊपर एक पीआर एक्सरसाइज के कारण हमारे दिमागों में आ गया है। If we consider about the relationship in the normal context, PR is considered as public relationship for professional purpose. But we see in our life, we are having two type of relationship. One is a professional relationship, that is for the public and professional purpose. Another is an emotional relationship, that is your personal, family and others. इन दो के बारे में तो दुनिया भी देखती है, but there is also third type of relationship, that is devotional relationship, जो सिर्फ आपको भारत में देखने को मिलती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए देयर आर सर्टेन, अब इन तीनों में डिफरेंस क्या है? The professional relationship is strictly give and take, that I am dealing with you in a relationship till you are useful for me and I am useful for you. In emotional relationship, there is no feeling of give and take. There is a feeling of first giving, then expecting something. If something that expected is not achieved, तो मन दुखी होता है। जैसे माता-पिता अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ करते हैं, अपेक्षा नहीं करते, पर यदि वृद्धावस्था में बच्चे उसको रिवर्ट नहीं करते हैं तो मन दुखी होता है। बट डिवोशनल रिलेशनशिप एक स्टेप डिफरेंट जाता है। वहाँ सिर्फ डिवोशन की बात होती है, there is no expectation, and that's why the thing go in a totally different dimension. जिसे कहते हैं, तुलसीदास जी ने लिखा ना, धर्म न अर्थ न काम रुचि गति न चहो निर्वाण, जन्म जन्म रचि राम पद वह यह वरदान है यार। I don't expect anything, न धर्म न अर्थ। अब आप कहेंगे कि ये थोड़ी फिलोसफिकल सी बात लगती है, यह फिलोसफिकल नहीं है। इन तीनों रिलेशनशिप को नेचर ने डिफाइन किया है। मैं एग्जाम्पल देना चाहता हूँ, आप में से जितने लोगों ने भी केमिस्ट्री पढ़ा होगा इलेवेंथ या ट्वेल्थ तक भी, तो जिन्होंने नहीं भी पढ़ा उनको ये तो पता है कि एटम होता है, एटम के अंदर एक न्यूक्लियस होता है और उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। डिफरेंट डिफरेंट एटम्स के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन से मॉलिक्यूल्स बनते हैं और उन मॉलिक्यूल के रिएक्शन से केमिकल्स बनते हैं और वहाँ से केमिस्ट्री की शुरुआत होती है। पर आप यूँ समझिए, जब दो एटम बिल्कुल इंडिविजुअल आइडेंटिटी के साथ खड़े होते हैं, I am just interested in myself, कोई बॉन्डिंग ही नहीं बनती है। There is no bonding at all, there is no creation at all.
Then comes a bond. Bond दो प्रकार के होते हैं, केमिकल बॉन्ड, एक कोवैलेंट बॉन्ड और एक इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। कोवैलेंट यह होता है कि दो एटम्स के बीच में जो उनके आउटर ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन है उनकी शेयरिंग हो जाती है। जैसे ही शेयरिंग हुई, यानी यू शेयर सर्टेन इंटरेस्ट और यू शेयर सर्टेन वैल्यूज, थोड़ा थोड़ा सेक्रीफाइस दोनों को करना पड़ा ना, शेयर करना पड़ा, then the bonding starts. But जिन्होंने पढ़ा होगा केमिस्ट्री उनको पता होगा कोवैलेंट से ज्यादा स्ट्रांग इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड होता है। इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड यह होता है कि एक एटम ने एक इलेक्ट्रॉन दूसरे को दे दिया, जैसे ही दे दिया तो उस पर एक्सेस इलेक्ट्रॉन हो गए तो निगेटिव चार्ज हो गया, जिसने दिया उस पर पॉजिटिव चार्ज हो गया, तो because of the positive negative charge वो बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग हो जाती है। यानी नेचर साफ बताती है, अगर कुछ भी नहीं शेयर करोगे, कोई बॉन्डिंग नहीं, थोड़ा शेयर करोगे थोड़ी बॉन्डिंग, त्याग कर दोगे तो स्ट्रांग बॉन्डिंग। और ये तो सिर्फ मतलब सांसारिक रेफरेंस फ्रेम में हुआ, और अगर आप स्पिरिचुअल रेफरेंस फ्रेम में सब कुछ त्याग कर देंगे तो वो बॉन्डिंग इतनी सुप्रीम होगी कि उस चीज को, जैसे कहा गया ना कि इलेक्ट्रोवैलेंट बहुत स्ट्रांग होता, वो कितना स्ट्रांग होगा इसको आप इमेजिन नहीं कर सकते। छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूं। जैसे अभी दीपावली मनाई गई और दीपावली में अयोध्या में 21 लाख दिए जले। जो, जो दिए जलाने वाले थे उनका कोई एक्सपेक्टेशन था क्या? कुछ नहीं, डिवोशन था। उन्हें बस इस बात की खुशी थी कि मेरे नाम का भी एक दिया जलना चाहिए। जैसे आप सबने वो कहानी सुनी होगी कि जब भगवान राम राम सेतु बना रहे थे तो एक गिलहरी की कहानी है ना, वो अपने पीठ के ऊपर रेत लेकर आती थी और वहां गिराती थी। उन्होंने कहा तुम्हारी इस रेत से क्या होगा? उन्होंने कहा रेत इशू नहीं है, इशू ये है कि राम के काम में मेरा।